हेलो एवरीवन, मैं अभिषेक शुक्ला स्वागत करता हूं आप सभी का एक नए वीडियो में। प्यारे बच्चों, हमने स्टार्ट किया था active and passive voice के क्वेश्चन सॉल्व करना, तो इसी सीरीज को आज आगे बढ़ाते हैं और आज हम पहुंच चुके हैं पार्ट सिक्स पे। टॉपिक है voice, active and passive voice, और क्या सॉल्व कर रहे हैं हम इसके क्वेश्चन। चलिए बच्चों, अगर मैं आपसे पूछूं बताओ मुझे Passive Voice क्या होता है, अगर आपने ये वीडियो यहीं से शुरू किया और अगर इसके पहले वाले वीडियोस भी देखे तो आप नोटिस करोगे Passive Voice बताना बड़ा ही इजी होता है। लेकिन अगर आपने इसी वीडियो से स्टार्ट किया है और आपको नहीं पता Passive Voice क्या है, तो चलिए आपको मैं केवल थ्री रूल्स कराऊंगा और पूरे Passive Voice यहीं क्लियर हो जाएंगे। देखो बच्चों, जब भी आप बात करोगे Passive Voice की, तो Passive Voice का मतलब है मेन वर्ब सेंटेंस में कौन सी फॉर्म लिखी जाती है, थर्ड फॉर्म। केवल we three देखते भी Passive Voice नहीं बोलना, इस we three से पहले बी और बी फॉर्म हो तो ये Passive Voice होता है। बच्चों, बी फॉर्म का मतलब क्या होता है? बी फॉर्म अगर बात करें प्रेजेंट की, तो प्रेजेंट में बी को क्या लिखा जाता है, इज एम आर। अगर बात करें पास्ट की तो बी को क्या लिखा जाता है, वॉज वर। अगर बात हो फ्यूचर टाइम की तो बी को क्या लिखोगे, विल बी, शैल बी। अगर सिचुएशन है कंटिन्यूअस प्रोग्रेसिव तो बी में लगाओ आईएनजी फॉर्म, क्या बनेगा, बीइंग। इसे कहते हैं कंटिन्यूअस सिचुएशन। अगर सिचुएशन है परफेक्ट, परफेक्ट मतलब मेन वर्ब कौन सी फॉर्म, थर्ड फॉर्म, बी में लगाओ थर्ड फॉर्म बीन, इसे कहते हैं परफेक्ट। तो इंग्लिश में जहां भी बी के बाद थर्ड फॉर्म गिवन है तो पैसिव है, या बी फॉर्म के बाद थर्ड फॉर्म गिवन है तो वो पैसिव है। सेकंड, आप जब भी एक्टिव को पैसिव में या पैसिव को एक्टिव में कन्वर्ट करते हो बच्चों, तो सेंटेंस में एक वर्ड जिसे कहते हैं टाइम और सेंटेंस में दूसरा वर्ड जिसे कहते हैं सिचुएशन, इन दोनों वर्ड्स में कभी भी कोई चेंज नहीं होना चाहिए। जहां चेंज किया, टाइम में जहां चेंज किया क्रॉस करो, सिचुएशन में जहां चेंज किया क्रॉस करो, बचे हुए ऑप्शन जो बच गए, या तो एक बच गया टिक करो, दो या तीन बच गए तो अब उन दोनों तीनों को कंपैरेटिवली पढ़ो, बड़ा इजी हो जाता है। थर्ड, एक्टिव से पैसिव बनाओ या पैसिव से एक्टिव बनाओ तो सेंटेंस में एक तो प्रोनाउन का केस चेंज करना होता है और एक प्रोनाउन का प्लेस चेंज करना होता है। केस का मतलब आई है तो me, we, us, you, you, he, him, she, her, it, it, they, them, ये हो गए केस चेंज। चलो बस केवल ये फर्स्ट, ये सेकेंड और ये थर्ड, इन थ्री रूल से पूरे एक्टिव पैसिव के हम क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे। चलिए बताता हूं मैं आपको कैसे।
ये है क्वेश्चन नंबर 81, पढ़ें इसे। Scientist successfully conducted a water detection test on Mars. Sentence में बच्चों मेन वर्ब कौन सी फॉर्म है? कंडक्टेड, सेकंड फॉर्म है। सेकंड फॉर्म मतलब एक्टिव है कि पैसिव है? बोले सर पैसिव तो तब होता जब बी के बाद थर्ड फॉर्म होती, यहां तो सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब एक्टिव वॉइस है। किसमें कन्वर्ट करना होगा? पैसिव में। पैसिव का मतलब अभी बताया आपको, पैसिव का मतलब बी प्लस वी थ्री, और कंडक्टेड सेकंड फॉर्म है पास्ट, तो पास्ट में बी को क्या लिखते हैं? वॉज वर, तो ये होगा was oblique were plus V three. आ जाओ देखो क्या लिखा है। फर्स्ट में तो वॉज ही नहीं लिखा, क्रॉस करो। सेकंड में इज लिखा है, क्रॉस करो। थर्ड में हैज बीन है, क्रॉस करो। लास्ट में लिखा है हैज कंडक्टेड, वॉज कंडक्टेड, दिख रहा है? ये रहा वॉज, ये रहा वी थ्री, मतलब ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? Option number D. 82, there is no form to reject. बच्चों यहां लिखा है टू और यहां लिखा है we one. Two plus we one को कहा जाता है एक्टिव वॉइस, और टू प्लस वी वन का पैसिव बनाते हैं तो इसे कहते हैं to plus B plus V three, ये होता है पैसिव वॉइस। तो मुझे ऑप्शन में ढूंढना है टू बी रिजेक्टेड। आ जाओ, to get reject, get rejected होता तो कंसीडर हो जाता ही है, नहीं लिखा है तो वॉज हो गया, यहां वॉज हो गया। There is no form to be rejected, सही है। कौन सा ऑप्शन होगा बच्चों? Option number D. 83, there is no charge to make against him. Exact उसी पैटर्न का क्वेश्चन है। देखो टू प्लस वी वन गिवन है, टू बी वी थ्री में इसे कन्वर्ट कर दो। आ जाओ, टू मेक, तो क्या ढूंढोगे पैसिव में? टू बी मेड। आ जाओ, ये लिखा टू बी मेड, यहां हैव मेड आ गया, क्रॉस करो। यहां टू बी नहीं लिखा, क्रॉस करो। यहां टू बी मेड लिखा हुआ है, सही है। अब ऑप्शन या तो करेक्ट होगा ए और या फिर करेक्ट होगा डी, दोनों ऑप्शंस को कंपैरेटिवली पढ़ लो। देयर, अच्छा वॉज होगा कि इज होगा, क्या दिया हुआ है? इज, तो वॉज तो वैसे भी नहीं हो सकता। प्यारे बच्चों ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? ऑप्शन नंबर डी। चलो 84, many amusing stories are told about Mark Twain. Are के बाद टोल्ड वी थ्री है, और अगर बच्चों आर प्लस वी थ्री लिखा हो, बी प्लस वी थ्री, इसका मतलब given sentence is in passive voice. किसमें कन्वर्ट करना है? Active voice. Are plus V three simple present का पैसिव है, तो एक्टिव में या तो वी वन होगा और या होगा वी वन विद एस और ई एस। पहले तो वर्ब से शुरू करो इसे, वी वन और वी वन विद एस और ई एस। ये रहा V one, are being told, cross करो, टेल्स वी वन एस और ई एस, आर टेलिंग क्रॉस करो। So many amusing stories are told about Mark Twain. कौन बताता है ये, क्या बताई जाती है, किसके बारे में बताते हैं, ये तीन क्वेश्चंस हैं यहां। चलो ए लिखा है people tell many amusing stories about Mark Twain, हो सकता है।
सी में लिखा है Mark Twain tells many amusing stories, नहीं नहीं ये नहीं बताता, इसके बारे में बताई जाती है, तो सी तो नहीं होगा, सब्जेक्ट नहीं बनेगा ये, तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? Option number A. 85, the sentence where did you buy this pen from will be read in passive voice as did plus V one. Did plus V one का मतलब है एक्टिव, किसमें कन्वर्ट करोगे? Passive. Passive be plus V three. Be कौन से टाइम की बात कर रहे हैं आप? पास्ट की। पास्ट में बी को क्या लिखते हैं बच्चों? वॉज वर। तो ये हो जाना है was were plus V three. ये लो आ जाओ ढूंढते हैं। फर्स्ट में लिखा है वॉज दिस पेन बॉट, हो सकता है। इज क्रॉस करो, हैज क्रॉस करो, हैड वर हैड क्रॉस करो, खत्म। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? Option number A, from where was this pen bought by you. 86, how have you solved this question, मुझे भी तो बताओ। देखो बच्चों, हैव यू सॉल्व्ड, सॉल्व्ड है we three, लेकिन बी ने लिखा हुआ, इसका मतलब ये एक्टिव है, और पैसिव में कन्वर्ट करोगे तो has have plus been plus V three, क्योंकि थर्ड फॉर्म का मतलब होता है परफेक्ट, और बी की परफेक्ट फॉर्म क्या होती है? बीन। तो हैज हैव बीन वी थ्री, ऐसा ढूंढ के बताओ। Have been V three, have been V three, had been V three, cross करो हैड पे तो हैज बीन वी थ्री, ये हो सकते हैं ऑप्शन, या तो ए या बी या डी, इन तीन में से एक होगा। चलो कंपैरेटिवली पढ़ो। हाउ दिस क्वेश्चन, पहले तो हेल्पिंग वर्ब चाहिए हाउ के बाद, हाउ हैव, हाउ हैज। अब हैव आएगा कि हैज आएगा? दिस क्वेश्चन वर्ड का मतलब हुआ प्यारे बच्चों, दिस क्वेश्चन कैसा नाउन होगा ये? Singular noun. अगर नाउन सिंगुलर है तो ऑब्वियस है ना वर्ब भी कैसी होनी चाहिए? सिंगुलर। वर्ब सिंगुलर क्या होती है? हैज और हैव। हैव तो नहीं होती, क्या होती है? Has. Option number D. How has this question been solved by you? 87, all his friends laughed at him. बच्चों लाफ्ट मेन वर्ब कौन सी फॉर्म है? We to. We to है तो सेंटेंस एक्टिव है कि पैसिव? एक्टिव। पैसिव में कन्वर्ट करें तो क्या ढूंढेंगे? वॉज वर, और वॉज वर के बाद मेन वर्ब कौन सी फॉर्म होनी जरूरी है? थर्ड फॉर्म। आ जाओ, वॉज लाफ्ट हो सकता है, <clears throat> वॉज लाफ्ट हो सकता है, वॉज लाफ नहीं होगा, वॉज लाफ्ट हो सकता है। ए ऑप्शन चेक करो, वॉज लाफ्ट, ये एट कहां हटा दिया? एट तो लिखना ही पड़ेगा ना। फ्रेजल वर्ब का फिक्स्ड प्रेपोजिशन कभी नहीं हटाया जाता। अब बी और डी को कंपैरेटिवली पढ़ो। ही वॉज लाफ्ट एट, बाय आएगा कि नहीं आएगा इस सब्जेक्ट से पहले? ऑल इज फ्रेंड से पहले आएगा। आएगा तो कौन से ऑप्शन में दिया है? बी में। डी में तो दिया ही नहीं है ना, इनकरेक्ट है।
चलो 88, the peon opened the gate. बच्चों ओपन्ड है V2, पियन है सब्जेक्ट, गेट है ऑब्जेक्ट, तो V2 दिया तो मतलब एक्टिव वॉइस। पैसिव में कन्वर्ट कैसे करेंगे? पैसिव बनता है वॉज वर, और वॉज वर के बाद मेन वर्ब कौन सी फॉर्म चाहिए? थर्ड फॉर्म। ऐसा ही होगा। चलो आ जाओ। ऑप्शन ए है विल एलिमिनेटेड, वॉज ओपन्ड हो सकता है, इज एलिमिनेटेड, हैज नहीं होगा। कौन सा ऑप्शन हो जाना है? The gate was opened by the peon. कौन सा option number B. 89, people will soon forget it, लोग जल्दी ही भूल जाएंगे इसे। आ जाओ, विल, विल के बाद V one, no be no V three, इसका मतलब एक्टिव वॉइस किसमें कन्वर्ट होगा? Passive voice में। और किसका पैसिव बनाना है? विल मतलब फ्यूचर का, टाइम चेंज होना नहीं चाहिए। विल के बाद बी और बी के बाद बच्चों वी थ्री। तो ऐसा ढूंढ लो, विल बी फॉरगॉटन, ऐसा कुछ मिल जाए। आ जाओ, will be forgotten, will forget नहीं होगा, will be forgotten, will forget नहीं होगा। ऑप्शन या तो ए करेक्ट होगा या सी करेक्ट होगा। अब कंपैरेटिवली पढ़ लो। पीपल विल सून, ये तो सब्जेक्ट है, यहां तो आ ही नहीं सकता ये ए में, तो किससे स्टार्ट होना है? ऑप्शन नंबर सी से। क्यों होना है? क्योंकि सी एक्टिव वॉइस का क्या है? ऑब्जेक्ट है। क्लियर है? 90, have you been shown about what to do, have you been shown what to do. Been plus V three बच्चों, बीन प्लस वी थ्री का मतलब एक्टिव में गिवन है कि पैसिव में गिवन है? पैसिव में गिवन है। किसमें कन्वर्ट करें? एक्टिव में कन्वर्ट करो। कैसे कन्वर्ट करें? बी फॉर्म हटा दो, ऐसा ढूंढ लो, हैज हैव लिखा हो और हैज हैव के बाद मेन वर्ब थर्ड फॉर्म हो तो ये एक्टिव में कन्वर्ट हो गया समझो। आ जाओ, हैव बीन शोन नहीं होगा, हैव एनीबडी बीन शोइंग नहीं होगा, हैज यू, हैज यू क्या है? ये तो यहीं गलत हो गया। हैज एनीबडी शोन यू सही है। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा बच्चों? Option number D. 91, Aditya saw Dinesh shopping at the mall. बेटा सॉ जो लिखा V two, V two second form का मतलब एक्टिव या पैसिव? एक्टिव। एक्टिव मतलब किसमें कन्वर्ट करना है? पैसिव। पैसिव क्या होता है? Be plus V three. Second form है तो बी किसमें कन्वर्ट होगा? वॉज वर, और वॉज वर के बाद मेन वर्ब कौन सी फॉर्म आएगी? थर्ड फॉर्म, तभी तो पैसिव बनेगा ना। तो वॉज शोन या आ, वॉज सीन और वर सीन, ऐसा कोई ऑप्शन ढूंढ लो। इज सीन क्रॉस करो, वॉज सीन हो सकता है, वॉज बीइंग नहीं होगा, इज नहीं होगा। ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? Option number B, Dinesh was seen shopping at the mall by Aditya.
92, we must endure what we can't cure. जिस चीज को सोल्यूशन नहीं ला सकते, जिस चीज का कोई हल नहीं आ सकता, अब उसे तो बर्दाश्त करना ही पड़ता है। ये प्रोवर्ब होता है, वो कहते हैं ना, वो ओखली में सिर दिया तो मूसल से क्यों डरना, वो यही है। चलो आ जाओ। मस्ट के बाद वी वन है और यहां कैन नॉट के बाद वी वन है, इसका मतलब बच्चों ये एक्टिव में गिवन है या पैसिव में? एक्टिव में गिवन है। मॉडल का पैसिव कैसे बनाते हैं? मॉडल बी वी थ्री। तो ये होना चाहिए मस्ट बी इंड्योर्ड, ये होना चाहिए कैन नॉट बी क्योर्ड। ऐसा ऑप्शन ढूंढ ले, आ जाओ। Can not be cured, must be endured हो सकता है। कैन नॉट क्योर्ड, ये तो ऑप्शन ही गलत हो गया। कैन को कुड में कन्वर्ट कर दिया, गलत हो गया। मस्ट बी इंड्योर्ड तो सही है, लेकिन ये कैन कहां चला गया, गलत हो गया। ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? Option number A, what can not be cured must be endured. 93, a fresh batch of eggs was collected by the farmer's wife. Was, बच्चों देखो, was collected, was plus V three लिखा है, इसका मतलब एक्टिव है या पैसिव है? पैसिव। किसमें कन्वर्ट करोगे? एक्टिव। वॉज मतलब पास्ट, पास्ट मतलब एक्टिव में क्या होगा? We to. We to ढूंढना है हमें, आ जाओ। ये लिखा कलेक्टेड, we to है, हो सकता है। हैड कलेक्टेड, क्रॉस करो। विल बी कलेक्टिंग, क्रॉस करो। वॉज कलेक्टिंग, क्रॉस करो। बच्चों कौन सा ऑप्शन सही होगा? Option number A, V two. 94, then her face was bowed. बेटा इसका प्रोनाउंसिएशन देखो एक बार, बी ओ डब्ल्यू, ये नाउन भी होता है और ये वर्ब भी होता है। जब ये नाउन है तो नाउन है तो क्या बनता है? बो, बो, बो। यहां भी पहनते हैं ना बो कोट के ऊपर, वही वाला है ये बो, B O W, bow and arrows, धनुष कहते हैं इसे, तो ये धनुष भी होता है इसका एक मीनिंग। जब ये नाउन होता है, जब ये वर्ब होता है तो इसका मतलब होता है नील डाउन, बेंड, झुकना। तो झुकना है तो ये वर्ब है, वर्ब है तो उसको बो नहीं बोलना, इसे क्या कहते हैं? बाउ, बाउ, जैसे आप कहते हैं ना हाउ, वैसे ही बाउ। चलो आ जाओ। Was bowed, V three, was plus V three का मतलब पैसिव, पैसिव का मतलब अब इसे किसमें कन्वर्ट करना होगा? एक्टिव में। वॉज प्लस वी थ्री है तो पास्ट में है, पास्ट में है तो एक्टिव में कौन सी फॉर्म आनी चाहिए? Second form. Second form bowed, ढूंढो जरा कहां है। ये तो खुद ही पैसिव है, हटाओ। ये हो सकता है, ये तो खुद ही पैसिव है, हटाओ। बीइंग चाहिए ही नहीं, ये भी हटाओ। और द नहीं होगा बेटा, ये देन लिखा है ना ऊपर, ये भी देन होगा। Then she bowed her face, कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाना है? Option number B.
95, the walls had not been decorated by us. Active लिखा है कि passive? Had not been, been plus V three, perfect का पैसिव है ये तो, पैसिव है तो एक्टिव में कन्वर्ट करो। एक्टिव में कन्वर्ट करने के लिए बीन हटा दो, बीन हटाते ही क्या दिखेगा? हैड नॉट वी थ्री, ये हो गया एक्टिव। ढूंढ लो कहां दिया है, कौन से ऑप्शन में दिया है। हैड नॉट बीन, बीन चाहिए ही नहीं। हैव नॉट, अरे हैड को हैव में कैसे कन्वर्ट किया, गलत है। हैड नॉट डेकोरेटेड हो सकता है, हैव नहीं होगा। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा बच्चों? Option number C. 96, who painted the wall. Painted बच्चों कौन सी फॉर्म है यहां? Second form. सेकंड फॉर्म मतलब एक्टिव और पैसिव? एक्टिव। पैसिव के लिए क्या ढूंढेंगे? वॉज वर, और वॉज वर के बाद मेन वर्ब कौन सी फॉर्म होनी चाहिए? Third form. आ जाओ, ए में लिखा है इज, क्रॉस करो। बी में हैज, क्रॉस करो। सी में हैड, क्रॉस करो। डी कहता है वॉज पेंटेड, टिक करो। और हु किसमें कन्वर्ट हो जाता है? By whom. So by whom was the wall painted. 97, they are mending a pencil. Are plus V one I N G, are plus V one I N G बच्चों एक्टिव और पैसिव? एक्टिव। पैसिव में कन्वर्ट करो, टाइम चेंज होगा नहीं। इज एम आर को लिखना है इज एम आर, सिचुएशन है कंटिन्यूअस, तो ये हो जाता है बी की जगह बीइंग, और पैसिव है तो main verb third form. Are being mended, ऐसा कुछ हमें मिल जाए यहां, या is, is am are being mended, ऐसा कुछ मिल जाए। इज बीइंग वी थ्री हो सकता है, इज बीइंग वी वन नहीं होगा, इज वी थ्री नहीं होगा, हैज तो बिल्कुल नहीं आएगा। ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा बच्चों? Option number A. समझ रहे हो कितने इजी है ये, एक ही फ्लो में फटाफट फटाफट क्वेश्चन सॉल्व होते जा रहे हैं। बस एग्जाम में भी आपको ऐसे ही फटाफट क्वेश्चन सॉल्व कर देना है। 98, the garages are cleaned every day. Are cleaned, are plus V three, be plus V three क्या होता है? पैसिव। पैसिव मतलब इसे किसमें कन्वर्ट करना है? एक्टिव। आर मतलब हुआ प्रेजेंट, प्रेजेंट में एक्टिव का मतलब होगा या तो वी वन और या फिर वी वन विद एस और एस। ढूंढ लो कहां दिया है। क्लीन्ड वी टू नहीं होगा, हैव थर्ड फॉर्म नहीं होगा, क्लीन हो सकता है, हैड क्लीन्ड नहीं होगा। ऑप्शन कौन सा करेक्ट होना है? Option number C. देख रहे हो कैसे केवल वर्ब के कमाल से क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं इजीली। 99, the doctor ordered me to stay in bed. Ordered बच्चों कौन सी फॉर्म है? वी टू। वी टू मतलब एक्टिव है या पैसिव है? एक्टिव है। वी टू का पैसिव याद हो जाना चाहिए, क्या है? वॉज वर, और वॉज वर के बाद मेन वर्ब कौन सी फॉर्म होती है? Third form. तो वॉज ऑर्डर्ड या वर ऑर्डर्ड, ऐसा देखो, वॉज बीइंग नहीं होगा, हैड बीन नहीं होगा, यहां तो कुछ है ही नहीं, वॉज वर हटाओ, आई वॉज ऑर्डर्ड सही है। कौन सा ऑप्शन सही होगा? Option number D.
Last question for the day. Bitter experiences जो होते हैं लाइफ में have soured the old man. उसने उस ओल्ड मैन को क्या कर दिया है? और बिटर कर दिया है, बुरा बना दिया है। तो bitter experiences in life have soured the old man. Have के बाद बच्चों लिखा है V three. Have V three का मतलब एक्टिव होगा कि पैसिव? एक्टिव। और पैसिव में कन्वर्ट करना होता है तो has have plus been plus V three. ये लो, ये हो गया passive. Has have been V three, ढूंढ लो कहां है। Has been V one I N G नहीं चाहिए, हैज बीन वी थ्री हो सकता है, वॉज नहीं चाहिए, इज नहीं चाहिए। कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? Option number B. All right बच्चों, आज के लिए इतना ही। Have a nice day.